प्रदेश भाजपा अध्यक्ष सुरेश कश्यप ने राज्य सरकार द्वारा स्कूली बच्चों की वर्दी बंद करने के फैसले को दुर्भाग्यपूर्ण करार दिया है। उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार पहली से बारहवीं कक्षा तक के विद्यार्थियों को मुफ्त वर्दी प्रदान कर रही थी और पहली से दसवीं कक्षा तक के विद्यार्थियों को दो सौ रुपये वर्दी की सिलाई के लिए भी दिए जाते थे, लेकिन कांग्रेस ने सत्ता संभालते ही इस सुविधा को खत्म कर दिया है। उन्होंने कहा कि सरकार के इस फैसले से प्रदेश के आठ लाख स्कूली बच्चे प्रभावित होंगे और अब केवल तीन लाख सत्तर हजार बच्चों को ही वर्दी के लिए छह सौ रुपये मिल सकेंगे। ये छह सौ रुपये भी उन्हें केंद्र सरकार की योजना के अंतर्गत मिलेंगे और इसमें हिमाचल सरकार का कोई योगदान नहीं होगा। भाजपा अध्यक्ष ने लोकतंत्र प्रहरी सम्मान योजना को बंद करने के फैसले की भी आलोचना की। उन्होंने कहा कि योजना को लेकर पूर्व जयराम ठाकुर सरकार ने एक एक्ट बनाया था जिसे विधानसभा ही निरस्त कर सकती थी, लेकिन सुक्खू सरकार ने इसे मंत्रिमंडल की बैठक में ही रद्द कर दिया। उन्होंने कहा कि सरकार के जनविरोधी फैसलों के खिलाफ भाजपा का प्रदेशव्यापी हस्ताक्षर अभियान और आक्रोश रैलियां लगातार जारी हैं। सुरेश कश्यप ने कहा कि इस अभियान के तहत पूरे प्रदेश से आए हस्ताक्षरों को 13 मार्च को राज्यपाल शिव प्रताप शुक्ल को सौंपा जाएगा और 14 मार्च को लोकतंत्र प्रहरी भी राज्यपाल से भेंट करेंगे।